हेलो फ्रेंस वेल्कम बेक टू लिटिल टैरस गार्डन अज बात करेंगे इस फूलो वाले प्लांट की जो के विंटर सीजन में बहुत ही ज्यादा इजी प्लांट है एक बार इसको लेकी आना है और उसके बाद फिर्स कुछ भी नहीं करना है सिर्फ इसमें पानी देना है औ और इसके खासे दे इसको europe Partners के हम इसको चोटे से प्लांटर में लगा दें और बहुत अच्छी से चलता है और बहुत फ्रावरिंग करता है इसके लिए ज्यादा मती की और ज्यादा जगहे की जरूतीए support को फ्रेंस इसको आप जितने प्लांट में लगाएंगे उतनी ज्यादा खुबसूरती से प्लांट चलता है फ्रेंस और मैं आपको दिखाऊं मेरे पास एक ही ऑफ वाइट कलर है एक ही डाक पिंक कलर है फ्रेंस और एक ही रेड कलर है फ्रेंस देख रहे हूं आप और एक पिंक कलर फ्रेंस यह थोड़ा सा लाइट है फ्रेंस और आप यह देख रहे ही दो कलर का पिंक और वाइट मिक्स कलर है फ्रेंस मेरे पास में तो इस तरह के से मेरे पास यह लगभग 6 प्लांट है फ्रेंस जो कि मैं आपको बताऊं मैं यह पॉद लाई थी फ्रेंस 10-10 रुपे की और मैंने पॉद से ध्रेंस नियुक्त रहने वाला प्लांट है फ्लॉवरिंग विंटर सीजन में करता है फ्रेंस इव वट इसकी जो खुबसूरुत लीफ्स है मैं आपको दिखाऊं यह देख रहे हैं यह खुबसूरुत लीफ्स वाला प्लांट है फ्रेंस इसके अलग-अलग कलर है यह विटर सीजन में फ्रैस इसको अगर शेडी एरिया में धूना सा धूप से बचार के रखे फ्रैंस इस प्लांट को तो नेक्स्टी siजन फ्रैंस to do यह और बहुती खुबसूरूत प्लांट है तो मैं तो इसको स्टोर करने वाली हूँ अगर आप लोगों के पास में अधे प्लांट है तो आप भी स्टोर करें और नेक्स यह नहीं हमें इसकी पहुत लाने की ज़रूत नहीं पड़ेगी तो आपको यह मेरा वीडियो अच्छ जुरूर प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस अपडेट आप तेक इसली बिलती रहें और फ्रेंस कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना ना भूलें कि मेरा वीडियो आप लोगों कैसा लगता है बाई फ्रेंस